नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। आस्था का महापर्व छठ पूजा का कुछ विशेष महत्व है। ये पर्व छठी माता और सूर्यदेव को समर्पित है। छठ पूजा भारत के एक बड़े भूभाग बिहार राज्य का प्रमुख त्योहार है। ये त्योहार चार दिनों का होता है, जो नहाय खाए से शुरू होकर पारण यानी कि दूसरी अर्घ के दिन समाप्त होता है। इस पूजा में साफ सफाई और पवित्रता की बहुत महत्ता है। चलिए इसी कड़ी में आपको छठ पूजा के पहले दिन यानी कि नहाय खाए के विशेष महत्व को बताते हैं। छठ पूजा पर देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
छठ पर्व न केवल एक पर्व है, बल्कि ये एक महापर्व है। ये त्योहार न केवल देश बल्कि विदेशों में भी मनाई जाती है। इस त्योहार की शुरुआत कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से होती है। छठ पूजा का पहला दिन नहा खा के नाम से जाना जाता है। कार्तिक मास के इस पावन पर्व के पहले दिन को साफ सफाई और शुद्धता के लिहाज से मनाया जाता है। इस दिन व्रती गंगा में स्नान आदि कर अपनी शुद्धिकरण करती है, फिर भगवान सूर्य और छठी माता की आराधना में खुद को समर्पित कर देती है। शुद्धता और पवित्रता का प्रतीक। छठ पर्व शुद्धता और पवित्रता का त्योहार है, इसीलिए इस पर्व को करने से पहले नहा खा का बड़ा महत्व है। साथ ही ये भी आपको बताते हैं कि छठ के पहले दिन कद्दू चावल का विशेष महत्व है। चलिए जानते हैं इस ग्राफिक्स के माध्यम से व्रती इस दिन भगवान सूर्य और छठी माता के लिए प्रसाद के रूप में क्या-क्या बनाती है। नहाय खाए में बनने वाले व्यंजन: चने की दाल, बासमती चावल, कद्दू की सब्जी, कद्दू के अन्य व्यंजन। मुख्य रूप से यही व्यंजन इस दिन प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। वहीं इस पर्व में बर्तनों का भी खासा महत्व है। चलिए ग्राफिक्स के माध्यम से जानते हैं कि इस पर्व में कैसे बर्तन का इस्तेमाल किया जाता है। पूजा में इस्तेमाल होने वाले बर्तन: कांसे के बर्तन, पीतल के बर्तन, मिट्टी के बर्तन। इन तीन चीजों से बने बर्तन का इस पूजा में विशेष महत्व है। इसीलिए छठी माता और सूर्य नारायण की इस पूजा आराधना में मिट्टी, पीतल या कांसे के बर्तन में ही प्रसाद बनाए और खाए जाने की मान्यता है।
छठ पूजा एक कठिन व्रत। आइए अब आपको बताते हैं कि छठ पूजा इतना कठिन क्यों है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार छठ पूजा को सबसे कठिन व्रत कहा गया है। ऐसी मान्यता इसीलिए है क्योंकि छठ पूजा एक चार दिवसीय त्योहार है, जिसमें व्रती नहाए खाए में एक बार प्रसाद ग्रहण करने के बाद छत्तीस घंटे का उपवास करती है। चार दिनों तक चलने वाला ये त्योहार काफी कठिन होता है। आस्था का महापर्व छठ पूजा बहुत ही पवित्रता का त्योहार है और नहाए खाए यानी छठ का पहला दिन शुद्धता और पवित्रता का ही दिन होता है। पूरे हर्षोल्लास के साथ आप भी आज का दिन सूर्य देव और छठी माता के चरणों में लगाए। छठी माता की कृपा आप सब पर बरसे, इसी कामना के साथ हमारी पूरी टीम की तरफ से नहाए खाए की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।